हेलो गाइस, फिर से स्वागत है इस चैनल पर। आज मैं बनाने वाला हूं अवतार का 3D title, वो भी अपने एंड्रॉयड फ़ोन में, वो भी Nomad sculpt के अंदर। तो बने वीडियो के अंत तक दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसी तरह का वीडियो मैं यहाँ पे बनाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले Nomad sculpt ओपन करने के बाद बाय डिफ़ॉल्ट जो स्फीयर आपके सामने आएगा उसको आपको डिलीट कर देना है। उसके बाद एक बॉक्स को ऐड करना है प्रिमिटिव पर, और उसके बाद क्या करना है, उसको वैलिडेट कर देना है कुछ इस तरह से। उसके बाद थोड़ा सा नीचे जाके यहाँ के जो मल्टी रेजुलेशन है उसको सब डिवाइड करके उसका रेजुलेशन को बड़ा कर देना है। उसके बाद जो बॉक्स ऐड किया था उसको हमारा गिज्मो टूल की मदद से कुछ इस तरह का शेप बना लेना है। उसका वॉल्यूम को थोड़ा कम कर देना है। उसके बाद स्नैप के ऊपर टॉप पे जाना है और यहाँ पे टूल बॉक्स के अंदर मास्किंग टूल को सेलेक्ट करना है। उसके बाद ब्रश सेटिंग के अंदर आपको अल्फ़ा मिलेगा। अल्फ़ा ये जो प्लस का आइकन दिख रहा है, इस प्लस के आइकन पर क्लिक करके अवतार लिखा हुआ पीएनजी को यहाँ पर इंपोर्ट कर देना है। यहाँ से थोड़ा नीचे जाने के बाद आपको फॉल अप नाम का एक ऑप्शन दिखेगा कुछ इस तरह सा, और यहाँ पर जो सिंबल दिया है उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने नीचे कुछ इस तरह का सिंबल आएगा। ये जो स्क्वायर साइज का सिंबल है उसको आप सिलेक्ट करना है। यहाँ पर फिर से स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे आपको एक स्ट्रोक टाइप का सेटिंग मिलेगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, ग्राफ डायनामिक इंटेंसिटी, इसको सेलेक्ट करना है। उसके बाद बाय डिफ़ॉल्ट अगर आपका मिरर मोड यहाँ पर ऑन है तो उसको आपको ऑफ कर देना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, जो हमारा शेप बना हुआ था उस शेप के ऊपर कुछ इस तरह से ड्रॉ करना है। जैसे ही ड्रॉ करेंगे ये जो मास्क आपका शेप के ऊपर लग जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, मास्क टूल पे जाएंगे और यहाँ पर इन्वर्ट कर देंगे। देख सकते हैं यहाँ पर इन्वर्ट का ऑप्शन है। इन्वर्ट करने के बाद आपका जो अवतार का जो टाइटल है वो हाईलाइटेड हो जाएगा और बाकी हिस्से ब्लैक हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद गिज्मो टूल को सेलेक्ट करके उसका वॉल्यूम को थोड़ा बड़ा कर देते हैं यहाँ पर। ये करने से आपका मास्किंग एरिया जो है वो बॉक्स के बाहर तक आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर से मास्क टूल को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर उसका सेटिंग पर जाके यहाँ पर क्लियर कर देंगे, जो कि आपका जो मास्क लगा हुआ है वो क्लियर हो जाएगा। अब काम आएगा ट्रिम टूल। यहाँ पर ट्रिम टूल को सेलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो लेफ़्ट साइड में कुछ सिंबल दिख रहे हैं, यहाँ पर रेक्ट सिलेक्ट करके कुछ इस तरह से ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पर नीचे वाला हिस्सा डिलीट हो चुका है। उसके बाद मल्टी रेजुलेशन पे जाके यहाँ पर सब डिवाइड कर देना है ताकि उसका रेजुलेशन थोड़ा और इंक्रीज हो जाए। उसके बाद आपका टाइटल कुछ इस तरह से दिखेगा।
उसके बाद राइट साइड में आपको स्मूथ टूल को सेलेक्ट कर देना है। ये वाला जो है स्मूथ टूल, उसको सेलेक्ट करने के बाद उसका इंटेंसिटी को लेफ्ट साइड में देख सकते हैं, इंटेंसिटी इसको कम कर देना है। कम करने के बाद थोड़ा सा जूम करके उसका जो साइड में कुछ मसला हो गया है उसको थोड़ा सा स्मूथ कर लेते हैं। जूम करके लगाना, नहीं तो ये अदर साइड में लग जाएगा तो गड़बड़ हो जाएगा। थोड़ा सा जूम करके साइड में स्मूथ लगाएंगे। यहाँ पर अगर आपका स्मूथ सही नहीं हो तो आपको क्या करना है, वॉक्सल पे जाना है और यहाँ पे क्या करना है, उसका रिजोल्यूशन देख सकते हैं, रिजोल्यूशन स्क्रॉल करके रिजोल्यूशन को बढ़ा देना है। उसके बाद देख सकते हैं स्मूथ करने पर देख सकते हैं ये अच्छी तरह से वर्क कर रहा है, अच्छी तरह से स्मूथ हो रहा है। यहाँ पर आपको पूरे टाइटल को स्मूथ कर देना है, जहाँ पे कोई मसला है वहाँ पे स्मूथ करके कुछ इस तरह से आपको रेडी कर देना है। स्मूथ करने के बाद हमारा टाइटल कुछ इस तरह से दिख रहा है। उसके बाद गिज्मो टूल की मदद से उसको थोड़ा सा सीधा कर लेंगे कुछ इस तरह से। सीधा करने के बाद राइट साइड में जो पेंट टूल है, पेंट टूल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे ब्लू कलर डाल देंगे। ब्लू कलर को सेलेक्ट करेंगे कुछ इस तरह से और यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जाएंगे, पेंट ऑल मिल जाएगा। उसके बाद रेंडर पे जाना है। रेंडर पर आपको पोस्ट प्रोसेस का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर टिक कर देना है। टिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर रिफ्लेक्शन एस एस आर को भी यहाँ पर टिक कर देंगे। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको ब्लूम ऑप्शन मिलेगा, ब्लूम को टिक करके यहाँ पर देख सकते हैं उसका इंटेंसिटी की वो कम या ज़्यादा कर सकते हैं, आपके हिसाब से आपको उसको एडजस्ट कर लेना है जैसे ये अच्छा लगेगा। उसके बाद ये उसके नीचे जो है रेडियस है उसको भी थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे। उसके नीचे आपको टोन मैपिंग का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर टिक लगा के आपको कंट्रास्ट और सैचुरेशन वगैरह यहाँ पर एडजस्ट कर देना है कुछ इस तरह से। उसके नीचे आपको कलर ग्रेडिंग का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर टिक लगाना है इस तरह से। और ये जो ग्राफ दिख रहा है इस ग्राफ को आपको अच्छी तरह से एडजस्ट कर लेना है। मैं जैसे कि मैं यहाँ पर उसका लाइट को थोड़ा इंक्रीज़ करना चाहता हूँ तो थोड़ा यहाँ पर पहले वाले हिस्से को थोड़ा ऊपर ले जाऊँगा और यहाँ पर कुछ इस तरह से कर दूँगा। देख सकते हैं थोड़ा सा लाइट इंक्रीज हो गया। उसके बाद आपको नीचे जाना है और यहाँ पर एंटी एनालिसिंग पे टिक कर देना है। उसके बाद रेंडर पर क्लिक करेंगे और एक लाइट को ऐड कर देंगे यहाँ से, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, उस लाइट को ऊपर क्लिक करेंगे, एक थ्री डॉट मिलेगा। थ्री डॉट पर आपको क्या करना है, उसका जो कलर है उसको कलर को थोड़ा यहाँ पर जो वाइट कलर का कलर था उसको ब्लू कलर कर दिया। उसको बाद उसका इंटेंसिटी को थोड़ा कम कर देना है। यहाँ पर जितना सही लगे उतना ही रखना है, ज़्यादा इंटेंसिटी होगा तो ये एकदम बेकार सा लगेगा।
फाइनली हमारा टाइटल जो है रेडी हो चुका है। उसका जो वे ऑफ वाटर लिखा हुआ था नीचे, उसको भी आप कुछ इस तरह से बना लेंगे। उसके बाद फाइनल रिजल्ट आपके सामने। तो आज के लिए बस इतना ही था दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।